Hello friends, how are you? I hope you are good and enjoying this holidays. तो आज हम स्टैंडर्ड सिक्स के सिलेबस से स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है जनरल साइंस। और जनरल साइंस का first lesson natural resources air water and land से आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो मैं स्टार्ट करने से पहले ये चाहूँगा कि अगर आपने इस giritutorials के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को रिंग कर दीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आएगा, और लाइक करना ना भूलिएगा। मैं आशा करता हूँ कि आप ये वीडियो ध्यान से सुनोगे और इसके साथ ही साथ अपना नोट्स भी तैयार करते रहोगे। तो हम स्टार्ट करते हैं first chapter general science natural resources air water and land. यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है जिसमें स्पीयर्स ऑफ अर्थ दिए गए हैं, जो कि है लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर। ये क्या होता है वो मैं आगे बताऊंगा, बट उसके पहले जो यहाँ पे क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं आप उनका आंसर करिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, where do we see the birds? Birds picture में कहाँ दिख रहे? आसमान में ही दिख रहे, तो इसका आंसर आ गया, we see the birds flying in the sky near the horizon. Next question, where is the cow grazing? इस पिक्चर में काउ किधर ग्रेज कर रही है? काउ इधर पे अपने को दिख रहा है, लेफ्ट साइड में मीडो में ग्रेज कर रही है, तो इसका आंसर लिख लीजिए आप लोग, the cow is grazing in the meadow. Next question, locate the trees and the roads. Roads and trees कहाँ है? तो the trees and the roads are seen on the land, land surface पे। Where does the river come from, how does it flows? River कहाँ से और ये कैसे बह रही है? तो river comes from, the river comes flowing down from the mountain towards the land. जैसे कि आपको पिक्चर में दिख रहा है, रिवर माउंटेन से आ रही है लैंड की towards. Next question, where is the aeroplane? जैसे कि सभी को पता ही है एरोप्लेन तो आसमान में ही उड़ेगा, तो इसका आंसर लिख दीजिए, we see the aeroplane in the sky. The aeroplane is in the sky, right answer. Where are the fish seen? Fish इधर पे कहाँ दिख रही है? फिश देखो पानी में स्विम करते हुए नजर आएगी आप लोगों को, तो इसका आंसर लिख दीजिए, the fish are swimming in the water. The fishes are swimming in the water.
On what is the sail boat floating? Sail boat जो है वो किधर फ्लोट हो रहा है? The, the sail boat is floating on water. NATURAL RESOURCES. NATURAL RESOURCES होता क्या है? NATURAL RESOURCES वो रिसोर्सेस होते हैं जो हमें नेचर के थ्रू मिलता है, मतलब नेचर में वो पहले से ही रहता है। जैसे कि हो गया एयर, एयर को कोई बनाता नहीं है, एयर नेचुरली एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होता है। लैंड, लैंड भी पहले से ही बना हुआ है, जो लैंड बनाते हैं दूसरे लोग उसको मैन मेड लैंड बोलते हैं, लैंड सरफेसेस। बट जो रियल लैंड होता है वो पहले से ही नेचर में अकरिंग रहता है। वाटर, वाटर भी किसने बनाया नहीं है, वाटर भी पहले से ही इस अर्थ पे, इस धरती पे पहले से ही मिला जाता है, वो भी बहुत बड़े प्रपोर्शन पे। तो हम स्टार्ट करते हैं NATURAL RESOURCES। You can see that some things in the picture are in water, some and on land. जैसे कि आपने देखा कुछ चीज़ें वाटर में थी जैसे कि बोट, फिशेस, कुछ चीज़ें लैंड पे थी जैसे कि ट्रीज, काउस, और कुछ चीज़ें एयर पे थी जैसे कि एरोप्लेन। तो and some in the sky that is in the air. सही बात है। Thus all things on the earth are associated with air, water and land. तो इससे हमें ये पता चलता है कि हर एक चीज़ इस अर्थ पे कुछ ना कुछ रिलेशन रहता है एयर, वाटर एंड लैंड के साथ। सही है। Air, water and land are called the earth atmosphere. जो एयर होता है, वाटर होता है और जो लैंड होता है उसको अर्थ एटमॉस्फेयर बोलते हैं। Earth atmosphere, air, water and land are called earth atmosphere. ये किधर लिख लीजिए। जैसे कि होता है हाइड्रोस्फीयर एंड लिथोस्फीयर एंड एक और जो होता है वो होता है atmosphere. Moreover difficult different living things occupy these three spheres of the earth. इस अर्थ के ये तीन स्पीयर्स होते हैं, जो होता है लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और atmosphere. Lithosphere means land, hydrosphere मतलब वाटर, एंड जो एटमॉस्फेयर होता है वो होता है एयर। बरोबर। Lithosphere land, hydrosphere water, atmosphere air. These living things are parts of lithosphere, hydrosphere, atmosphere which they occupy together and call the biosphere.
जो ये तीनों स्पीयर होता है, तीन स्पीयर कौन कौन से? लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर, बरोबर? तीन लेयर, तीन स्पीयर्स। तो तीनों स्पीयर्स को अपन एक साथ मिला के क्या बोलते हैं? Biosphere. Lithosphere, hydrosphere and atmosphere together called as biosphere. We have learn all this in, ये सब हम प्रीवियस स्टैंडर्ड में पढ़ चुके हैं। The atmosphere is the layer of air that surrounds the earth. जो एटमॉस्फेयर होता है, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो एटमॉस्फेयर होता है वो क्या होता है? एसोसिएटेड विद एयर। तो इधर लिखा गया है the atmosphere is the layer of air that surrounds the earth. जो अर्थ के आजू बाजू एयर का लेयर होता है उसे हम एटमॉस्फेयर बोलते हैं। The surface of earth comprises of land and water. जो अर्थ का सरफेस है वो किससे भरा हुआ है? लैंड। लैंड मतलब lithosphere and water, water means hydrosphere, बरोबर। The surface of land comprises of water and land, that is hydrosphere and lithosphere, right. Of this hydrosphere occupies a much larger part than the lithosphere. इसमें कहा गया है जो हाइड्रोस्फीयर होता है मतलब वाटर, वो बहुत बड़ा पार्ट जो लैंड का रहता है, जो अर्थ का रहता है, अर्थ का बहुत बड़ा पार्ट खुद ऑक्यूपाई करता है हाइड्रोस्फीयर। जैसे कि आपको सामने दिख रहा होगा जो वाटर का परसेंटेज है वो है 71%, 100% में से 71% सिर्फ वाटर है इस अर्थ पे, और लैंड कितना बचा है? 29%, सिर्फ 29% लैंड है और जो बाकी का पूरा पोर्शन है अर्थ का वो वाटर से भरा हुआ है। The proportion of land and water on the surface, on the earth surface, proportion है 71% and nine, 29%. We also liquid gases and form resources. In other words, we use them to fulfill our requirements. बरोबर, वाटर लैंड को हम अपने यूज़ के लिए यूज़ किया करते हैं। Let us now studies all these components in detail. जो थ्री कंपोनेंट्स है जो हमने पढ़े अभी, उससे हम थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं अभी। So let's start. Air, water and land are the factors important for sustaining the living world on the earth and for fulfilling their basic needs. These are called natural resources. Air, water and land are factors important for sustaining living world. जो ये तीन कंपोनेंट्स है, एयर, वाटर एंड लैंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है लिविंग वर्ल्ड के लिए। मतलब अगर जीना है तो ये तीन कंपोनेंट का हमें यूज़ करना ही पड़ेगा।
Air, water and land are the factors important for sustaining the living world on the earth and for fulfilling their basic needs. हमारा बेसिक नीड सबसे पहले क्या होता है? वाटर। वाटर हमें नहीं मिलेगा तो हमारी डेथ हो सकती है। तो एयर, अगर हमें ऑक्सीजन भी नहीं मिलेगा तो उससे भी हमारी डेथ हो सकती है। और अगर लैंड, अगर हमको रहने के लिए कोई जगह ही नहीं मिलेगा तो उससे भी सेम कॉज हो सकता है। तो इसीलिए ये जो तीन कंपोनेंट है उससे हम, वो तो इम्पोर्टेंट है ही है, और उससे हम अपनी जो बेसिक्स नीड्स होते हैं वो उसको भी फुलफिल करते हैं। इन, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? NATURAL RESOURCES, right. These are called NATURAL RESOURCES, air, water and land, क्योंकि ये पहले से ही नेचर में प्रेजेंट होते हैं। अभी हम रिकॉल करते हैं what are the five layers of atmosphere. जैसे कि सबको पता ही होगा, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere and exosphere are the five layers of atmosphere. ये सब एक एक हाइट पे, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक सब प्रेजेंट होते हैं। Troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere and exosphere. So अब हम एयर के बारे में पढ़ते हैं, एयर के एयर के बारे में डिटेल में। The air is in the atmosphere around the earth. जो एयर है वो अर्थ के आजू बाजू है और वो कंटेन करता है। द एयर कंटेन्स, क्या क्या कंटेन करता है वो? Nitrogen N two, oxygen O two and carbon dioxide C O two. ये तीन तो कंटेन करता ही है। एंड सिक्स इनर्ट गैसेस, और सिक्स इनर्ट गैसेस भी वो कंटेन करते हैं, जैसे कि hydrogen dioxide, sulphur dioxide, water vapour, छोटी छोटी बूंदें एंड डस्ट पार्टिकल्स। जैसे कि एयर में डस्ट पार्टिकल्स तो घूमते रहते हैं, वाटर वेपर्स, छोटे छोटे बूंद वाटर के छोटे छोटे बूंद या कुछ और वाटर के कंटेन, वाटर वेपर्स, धुआँ, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, carbon dioxide, oxygen and N two, ये सब किस में प्रेजेंट होते हैं? एयर में। किधर? एयर में। The stratosphere contains about 80% of total mass of the gases in the air. जैसे कि जो फाइव लेयर्स पढ़े थे उसमें जो स्ट्रेटोस्फीयर होता है सबसे पहला, अर्थ के ऊपर सबसे फर्स्ट लेयर जो रहता है वो होता है स्ट्रेटोस्फीयर का। स्ट्रेटोस्फीयर बोल रहा हूँ, सॉरी, ट्रोपोस्फीयर का। जो फर्स्ट लेयर होता है वो होता है ट्रोपोस्फीयर।
और ये जो ट्रोपोस्फियर होता है वो पूरे गैसेस का जो परसेंटेज होता है हंड्रेड परसेंट, उसमें से eighty percent of total mass of gases in the air troposphere में कंटेन होता है, while the proportion is about nineteen percent in the stratosphere. अब जो स्ट्रेटोस्फियर है एट्टी परसेंट तो ट्रोपोस्फियर में हो गया, अब जो नाइनटीन परसेंट है वो होता है स्ट्रेटोस्फियर पे। ट्रोपोस्फियर के ऊपर एक लेयर स्ट्रेटोस्फियर, फिर स्ट्रेटोस्फियर के ऊपर एक और लेयर वो होता है आइनोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फियर के होता है मीजोस मीजोस्फियर, मीजोस्फियर के ऊपर होता है आइनोस्फीयर, राइट। फर्स्ट लेयर कौन सा होता है? ट्रोपोस्फियर। सेकंड होता है स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर के ऊपर होता है मीजोस्फियर, मीजोस्फियर के ऊपर होता है आइनोस्फीयर। सबसे और सबसे लास्ट लेयर होता है वो होता है एक्सोस्फीयर। आइनोस्फीयर के भी ऊपर एक और लेयर होता है, जिसकी पांच पढ़े थे हमने, एक तो क्या ट्रोपोस्फियर, दूसरा स्ट्रेटोस्फियर, तीसरा तीसरा क्या था, तीसरा होता है मीजोस्फियर, मीजोस्फियर के ऊपर आइनोस्फीयर और आइनोस्फीयर के ऊपर भी exosphere. You can see that air is a mixture of several gases in the chief constituent of the Earth's atmosphere. Besides these gases, air contains water vapors and dust particles. The amount of the gases is in the air is the greatest near the surface and decreases as we go higher and higher from the surface. Thus air becomes rarer at higher altitudes. जैसे कि हमने देखा जो फर्स्ट लेयर होता है, फर्स्ट लेयर कौन सा था, फर्स्ट लेयर कौन सा था बताइए, कमेंट में लिखिए। फर्स्ट लेयर कौन सा था? Troposphere. Yes, troposphere is the right answer. जो ट्रोपोस्फियर में था उसमें कितना एयर कंटेंट्स था? एट्टी परसेंट। जो फर्स्ट लेयर था ट्रोपोस्फियर उसमें था एट्टी परसेंट। उसके ऊपर आता है स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर में कितना था? नाइनटीन परसेंट। तो एट्टी परसेंट से डायरेक्ट नाइनटीन परसेंट, one nine, nineteen, nineteen percent में चला गया। तो हमें इससे क्या पता चल रहा है, जैसे कि हम ऊपर ऊपर जा रहे हैं तो जो एयर का कंटेंट होता है वो डिक्रीज होते जाता है। इसके वजह से air becomes rarer at higher altitudes. जो एयर रहता है वो एकदम रेयर हो जाता है किधर, एकदम हायर एल्टीट्यूड्स में, एकदम हाइट पे। इसीलिए आपने देखा होगा कि इधर आप कभी पहाड़ पे गए होगे, ऊपर चढ़ चढ़ रहे होगे किधर पे, तो कोई कोई लोगों को सांस, किसी की सांस फूलने लग जाती है। इसका रीज़न क्या होता है? क्योंकि उधर पे एयर एकदम रेयर होता है, राइट। आपने देखा होगा ये कि ऊपर चढ़ रहे रहेंगे पहाड़ पे तो सांस फूलने लग जाती है, फास्ट ब्रीथिंग होता है, क्योंकि उधर पे एयर एकदम रेयर रहता है, क्योंकि एकदम अपना हाइट में पहुंच चुके रहते हैं, इस इसके वजह से।
The proportion of the constituents of air and some of their uses are given below. जो एयर के कॉन्स्टिट्यूएंट्स थे उसके यूजेस इधर पे आपको दिखेंगे नीचे। तो firstly the some uses of gases in air are nitrogen. Nitrogen का यूज क्या है? Nitrogen helps living things to build the necessary protein. It is useful in the production of ammonia in the airtight packaging of foodstuffs. जो नाइट्रोजन रहता है वो ज़रूरी रहता है प्रोटीन बिल्डअप करने के लिए, प्रोटीन बनाने के लिए नाइट्रोजन का यूज़ होता है। और जैसे कि आप सभी खाते होंगे चिप्स, वेफर्स, कुरकुरेस या कोई भी जो पैकेट में पैक हुआ रहता है, तो पैकेट में देखो जो चीज़ रहता है उससे ज़्यादा तो हवा भर देते हैं उन लोग। तो वो जो एयर होता है, जो हवा रहता है पैकेट के अंदर, जो उसको फुला के रखता है, उसे हम क्या बोलते हैं? नाइट्रोजन। वो जो एयर रहता है उसके अंदर वो नाइट्रोजन एयर होता है। Food stuffs, packaging in the air tight packaging of the food stuffs, उसके ये नाइट्रोजन का यूज़ है प्रोटीन बनाने के लिए और जो फूड स्टफ्स के पैकेजिंग के लिए, air tight packaging of food stuffs. Oxygen, oxygen जैसे कि सबको पता ही है, ब्रीथिंग करने के लिए सबसे मेन जो रहता है वो होता है oxygen. The necessary oxygen is necessary for respiration in the living things for combustion. Respiration के लिए लिविंग थिंग्स में सबसे ज़रूरी क्या होता है? ऑक्सीजन। अगर ऑक्सीजन नहीं तो हम नहीं, जो सही है वो सही है। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ क्या है? प्लांट्स, जैसे कि सबको पता ही है, प्लांट्स जो हम कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं, जो छोड़ते हैं नेचर में कार्बन डाइऑक्साइड, उसे प्लांट यूज़ करता है किसके लिए? अपना फूड बनाने के लिए। Plant use it for producing their food. और जैसे कि किधर आग लग गया रहेगा तो फायर एक्सटिंग्विशर तो पता रहेगा जिससे आग बुझता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड फायर एक्सटिंग्विशर में भी यूज़ होता है आग बुझाने के लिए, right. Plant use it for producing their foods, use in the fire extinguishers. कौन सा? Carbon dioxide. अब आता है आर्गन। जैसे कि उसमें लिखा था इनर्ट गैसेस जो एटमॉस्फेयर में होता है होता है उसमें इनर्ट गैसेस भी होते हैं, तो आर्गन इनर्ट गैस ही है। Argon is one of the inert gases. Argon का यूज़ क्या होता है? ये बल्ब में यूज़ होता है। Argon is use in the bulbs. Bulbs में देखा ही होगा आपने, अंदर एक पूरा ब्लर ब्लर चीज़ रहता है, उसको ही हम क्या बोलते हैं? Argon. Argon is use in electric bulb. Helium, helium भी इनर्ट गैसेस ही है।
इन अब हीलियम का यूज़ क्या है? Helium is used for obtaining low temperature and also for generating lift in the airships. Airships में लिफ्ट जनरेट करने के लिए हीलियम यूज़ करता है और ऑब्टेनिंग लो टेम्परेचर के लिए हीलियम यूज़ किया जाता है। नियॉन, नियॉन भी एक इनर्ट गैस है। नियॉन का यूज़ क्या है? Used in decorative lights and for street lightning. Neon का बेस्ट एग्जाम्पल क्या रहेगा? रेडियम। एकदम light green yellow mix colour का एक रेडियम आता है, उसे हम चिपका के ऐसा हाथ घुमा के फिर उसके अंदर देखते थे और बोलते थे अरे अरे लाइट जल रहा है, लाइट जल रहा है। तो रेडियम में जो, जो होता है वो लाइट नहीं, वो होता है नियॉन। इसलिए नियॉन का यूज़ किसमें होता है? Decorative lights and for street lightning. Street में भी देखा जाएगा, स्ट्रीट लाइट में भी नियॉन प्रेजेंट होता है ताकि दूर से लोगों को पता चल जाएगा। और कभी-कभी रोड के ऊपर भी स्टिकर लगा देते हैं ताकि वो रात को दिखेगा कि रोड का डायरेक्शन ये है, नहीं तो एक्सीडेंट्स बहुत होते थे। इसीलिए नियॉन का यूज़ किया गया, उससे डायरेक्शन ऑफ रोड भी पता चलता है और इससे एक्सीडेंट प्रिवेंट किया जा सकता है। तो neon is used in decorative lights and for street lightning. Krypton, krypton is used in fluorescent tubes. Fluorescent tubes, fluorescent tubes भी सेम हो गया। फ्लोरोसेंट मतलब शाइनिंग टाइप, कुछ ब्राइट फ्लोरोसेंट ट्यूब्स। क्रिप्टॉन का यूज होता है फ्लोरोसेंट ट्यूब्स में। Xenon used in flash photography. अभी आप सभी को फोटोग्राफी का जोश तो रहेगा ही, तो जो फ्लैश होता है, फ्लैश जो लाइट जलती है, उसे हम लाइट जलती है तो अपना आग भी थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा हो जाता है, बरोबर। तो वही जो लाइट जलती है, फ्लैश लाइट जलती है, उसे हम उसमें क्या होता है, जेनॉन। जेनॉन किसमें यूज़ होता है? Used in flash photography. तो कुछ पॉइंट्स है जो हमें याद रखने पड़ेंगे, तो वो है the living world on the earth is sustained due to the balance between various gases and other constituents of air. The atmosphere is a very important filter. It allows the light and heat of the sun to reach the earth, which is necessary for life, but it prevents the harmful elements from reaching the gas, reaching the earth. It is in the atmosphere that fog, clouds, snow and rain are produced. तो जो एटमॉस्फेयर का जो लेयर है अर्थ के आजू-बाजू, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट किस लिए? सन से बहुत तेज़ रेज आती है अर्थ पे, बरोबर। तो जो एटमॉस्फेयर का जो लेयर है, जो यूवी रेज होते हैं, जो एकदम हार्मफुल रेज होते हैं, वो उसको वो अर्थ के तरफ आने ही नहीं देता।
तो वो प्रिवेंट करता है यूवी रेज को अर्थ सरफेस पे आने के लिए, और जो हार्मफुल रेज नहीं होती है वो उसको अलाउ करता है अर्थ पे आने के लिए, जिससे जो, जिसे हम सनलाइट बोलते हैं, और वो सनलाइट हार्मफुल नहीं रहती है। It prevents harmful elements from reaching the earth. जो हार्मफुल एलिमेंट्स होते हैं जैसे कि यूवी रेज और भी बहुत कुछ हार्मफुल चीज़ें रहती है, एलिमेंट्स रहती है, उससे वो प्रिवेंट करता है अर्थ पे पहुंचने के लिए। और जो एटमॉस्फेयर में रहता है जैसे कि फॉग, फॉग, फॉग को, फॉग को हम क्या बोल सकते हैं, कोहरा। कोहरा तो सबको पता ही रहेगा। जो कोहरा रहता है, जो फॉग रहता है, वो भी एटमॉस्फेयर में बनता है। Clouds, snow and rains are produce in the atmosphere, right. तो ये हमें याद रखे, रखना पड़ेगा, ऑलवेज रिमेंबर, हमेशा याद रखिए। Living world of the earth is sustain due to the balance between various gases. जो लिविंग वर्ल्ड है अर्थ पे, जो जीव जंतु है, जो जीने वाली चीज़ें है, वो अर्थ पे क्यों जिंदा रह रही है? क्योंकि बैलेंस बना हुआ है किसके बीच में? वेरियस गैसेस, जो भी गैसेस प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में, उसके वजह से ये सब अर्थ पे लिविंग वर्ल्ड जिंदा है, राइट। तो ये पॉइंट हमेशा याद रखिए, ऑलवेज रिमेंबर। तो आ, आगे बढ़ते हैं हम next topic, observe and discuss. All of the above picture show large scale emission of smoke through different agencies. This smoke directly mixes with the atmosphere, disturbing the balance between the constituent of air. This is called air pollution. Air pollution. जैसे कि हम इस पे देख रहे हैं कि कितना गंदा, कितना पॉल्यूटेड जो एयर होता है कंपनीज में डायरेक्टली एमिट कर देते हैं एयर पे, एटमॉस्फेयर पे। इसी को हम क्या बोलते हैं? Air pollution. This smoke is directly mixes with the atmosphere and disturbing the balance of constituents of air. जैसे कि पहले देखा था, जो एटमॉस्फेयर पे जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ एयर है, उसमें एयर है, गैसेस है, उसमें बैलेंस बना हुआ है, उसकी वजह से लिविंग वर्ल्ड जी पा रही है। और ये जो एयर पॉल्यूशन होता है, इसमें पूरा पॉल्यूटेड, पॉल्यूटेंट्स, एकदम हार्मफुल सब्सटेंसेस गैसेस के ये एमिट कर दिए जाते हैं एटमॉस्फेयर पे, उसकी वजह से जो बैलेंस बना हुआ होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। इसी को हम क्या बोल सकते हैं? Air pollution.
जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, आग लग गई कंपनीज में, कंपनीज में के चिमनी से धुआँ निकल रहा है। Harmful gases are given out through the combustion of fuels vehicle. जैसे कि बीच वाली पिक्चर में आपको दिख रहा है व्हीकल्स में से कितना धुआँ निकल रहा है। And big and in big industries, left side की पिक्चर में आपको दिख रहा है बिग बड़े बड़े इंडस्ट्रीज में से, चिमनीज में से एकदम पॉल्यूटेड हार्मफुल गैसेस एमिट कर देते हैं डायरेक्ट एटमॉस्फेयर में without filtration. And also in incomplete combustion of fuels. और राइट साइड में देखो आग लग गई है, उससे भी एकदम पॉल्यूटेड हार्मफुल गैसेस एटमॉस्फेयर में जा रहे हैं, उसके वजह से जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाता है। As a result air pollution is increasing day by day. इसके वजह से जो एयर पॉल्यूशन है वो दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहा है, राइट है। इतनी सारी गाड़ियाँ चलती, इतने सारी कंपनीज बन गए, किधर पे आग लग जाती है अपने आप, उसके वजह से ये सब किसके लिए कॉज कर रहे हैं? एयर पॉल्यूशन के लिए कॉज कर रहे हैं। तो इसे हम, इसको हमें जल्द से जल्द कम करना ही पड़ेगा। गवर्नमेंट इसके ऊपर एक्शंस ले रही है। Harmful substances released in air through combustion of fuels are, जो हार्मफुल सब्सटेंसेस रहते हैं रिलीज्ड जो होते हैं कंबशन ऑफ फ्यूल्स, वो कौन कौन से सब्सटेंसेस होते हैं? Nitrogen dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide and soot. ये सब हार्मफुल सब्सटेंसेस होते हैं। ओजोन लेयर, जो स्ट्रेटोस्फीयर होता है, ट्रोपोस्फीयर के ऊपर स्ट्रेटोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर के ऊपर देखो एक लेयर आपको दिख रहा रहेगा, ओजोन लेयर। इसको हम क्या बोलते हैं? Ozone layer. ओजोन लेयर को हम क्या बोल सकते हैं? The protective shell. Ozone layer he protective shell होता है। जो मैंने बोला, जो यूवी रेज आते हैं सनलाइट के, अल्ट्रा वायलेट रेज जो आते सन, सन से, वो ओजोन ही प्रिवेंट करता है अर्थ सरफेस पे आने के लिए। तो देखो पढ़ते, there is a layer of ozone gas in the lower part of stratosphere. Ozone gas is not directly useful for the survival of living things, yet it is very important. It is very important for living things to have this layer of ozone at a high altitude around the earth. The ultraviolet rays, जैसे कि मैंने बोला, the ultraviolet rays coming from the sun are very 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 harmful. जो अल्ट्रावायलेट रेज होते हैं वो एकदम हार्मफुल होते हैं, बहुत हार्मफुल होते हैं लिविंग थिंग्स के लिए।
The ozone gas absorb this rays. तो जो ओजोन का लेयर है लोअर पार्ट ऑफ स्ट्रेटोस्फीयर पे, वो इस अल्ट्रावायलेट रेज जो हार्मफुल रेज होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। क्या कर लेता है? एब्जॉर्ब। क्या करता है? Absorb. As a result life on the earth is protected. तो ओजोन के वजह से ही ओजोन किसको प्रोटेक्ट कर रहा है? लाइफ को। लाइफ को किधर? अर्थ पे। इसीलिए बोला जा रहा है life on the earth is protected by ozone layer. जैसे कि आपको दिख रहा है स्ट्रेटोस्फीयर के लोअर पार्ट में ओजोन है। ओजोन क्या करता है? अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब कर देता है। उसके वजह से जो लाइफ ऑन द अर्थ क्या होती है? बच जाती है। नहीं तो ये जो यूवी रेज होता है, अल्ट्रावायलेट रेज होता है, वो बहुत ही हार्मफुल होता है। किसके लिए? लाइफ के लिए। जैसे कि आपको दिख रहा रहेगा यूवी रेज आ रही है और ओजोन क्या कर ले रहा है? एब्जॉर्ब कर ले रहा है, राइट। तो ozone absorb the ultraviolet rays. As a result the life on the earth is protected. Though ozone layer is destroyed if chemical gases like carbon tetrachloride or the chlorofluorocarbon used in the air conditioners and refrigerators mix with the air. जो हम यूज़ करते हैं एसीज, रेफ्रिजरेटर, वो तो अंदर की चीज़ें ठंडा करता ही है। एसी रूम पूरा ठंडा कर देता है, रेफ्रिजरेटर अंदर पानी कुछ चीज़ें सब ठंडा कर देता है, बट अंदर तो ठंडा कर ही रहा है, बट जो वो अंदर ठंडा करने के लिए, कूल करने के लिए जो बाहर वो गैस एमिट कर रहा है, वो गैस अगर एटमॉस्फेयर से मिक्स हुआ, वो किसको कॉज करता है? Destroy, depletion of ozone layer. इससे ओजोन की जो लेयर होती है वो डिस्ट्रॉय होती है। The sixteen of September is celebrated as ozone protection day. Sixteen of September कि कौन सा डे रहता है वो? Ozone protection day all over the world, मतलब पूरा इंटरनेशनल डे रहता है ये ozone protection day. Sixteen of September is celebrated as ozone protection day all over the world to make everyone aware of importance of ozone. जैसे कि आपने अभी पता कर ही लिया होगा, आपको पता चल गया होगा कि ओजोन कितना इंपॉर्टेंट है। वो अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब कर लेता है और अर्थ से आने से प्रिवेंट करता है। क्या करता है? प्रिवेंट। इसीलिए ओजोन की इंपॉर्टेंस तो आप सभी को पता चली गई होगी। तो जो सिक्सटीन सितंबर है वो किसके लिए सेलिब्रेट किया जाता है? ओजोन प्रोटेक्शन डे। और ये सिर्फ इंडिया में नहीं, ऑल ओवर वर्ल्ड ये डे को मनाया जाता है, राइट? क्योंकि ओजोन बहुत इंपॉर्टेंट लेयर है।
ये क्या करता है, अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब करता है अर्थ सरफेस पे आने के लिए। इसकी वजह से क्या होता है, जो लिविंग लाइफ है अर्थ पे वो बची हुई रहती है। It protected the living life on the earth. क्या आपको पता है, do you know in metropolitan cities like Mumbai, Pune और Nagpur, Nagpur boards are displayed at place of heavy traffic to show the proportion of various constituents of the air at that place. Due to these boards, we can see the amount of harmful elements in the air. जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ होती है मुंबई, पुणे और नागपुर, उधर पे बोर्ड लगाए गए होते हैं। बोर्ड में क्या होता है, जो हार्मफुल गैसेस कंस्टिट्यूएंट्स जो एमिट होते हैं व्हीकल्स से, जैसे कि आपने देखा nitrogen dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide etcetera etcetera, तो उनके जो प्रपोर्शन होते हैं कि नाइट्रोजन ऑक्साइड 91%, कार्बन डाइऑक्साइड 20%, ये मैं अपने मन से बोल रहा हूँ। उधर पे जितना एमिट हुआ रहेगा उसका पूरा वो बोर्ड में डिस्प्ले कर दिया जाता है। इसकी वजह से क्या पता चलता है कि जो गैस, जो हार्मफुल गैस है उनका प्रपोर्शन पता चलता है कि ये एरिया में इतना पॉल्यूशन हो रहा है। उस, फिर उससे जो गवर्नमेंट है वो इसके ऊपर एक्शन लेगी और इसे कम करने का प्रिवेंट करेगी। These boards we can see the amount of harmful elements in the air. जो एलिमेंट्स है एयर में वो हम इस बोर्ड के थ्रू पता कर सकते हैं कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड इतना है, कार्बन डाइऑक्साइड इतना है, कार्बन मोनोऑक्साइड इतने परसेंटेज में है, सबसे ज़्यादा कौन सा है, सबसे ज़्यादा क्या हार्म कर रहा है। तो use your brain power. What would happen if there were no air on the earth? अगर अर्थ पे एयर ही नहीं होगी तो सीधी सी बात है, नो एयर नो लाइफ। अगर एयर ही नहीं है तो लाइफ भी नहीं है। तो आंसर देखिए, if there is no air on the earth the life will come to an end because of want of oxygen. All the living organisms will die of suffocation. If air is not there, there will be no atmosphere. So there will not be gravitational force, air pressure, etc. The harmful radiations from the outer space will reach till the earth's surface. Only anaerobic microbes will do not need oxygen for their survival, will subsist on the earth. Simple सी बात है, अगर एयर नहीं है तो लाइफ भी नहीं है, अगर एयर ही नहीं है तो एटमॉस्फेयर ही नहीं है, क्योंकि एटमॉस्फेयर एयर से ही बना हुआ है।
और जो हार्मफुल रेडिएशन है, जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेस, अगर एटमॉस्फेयर ही नहीं है तो डायरेक्ट अर्थ सरफेस पे आ जाएगी, एकदम हार्मफुल और अर्थ को इफेक्ट करेगी। खाली जो एनेरोबिक रेस्पिरेशन होता है, एनेरोबिक रेस्पिरेशन मतलब वो रेस्पिरेशंस जिसमें ऑक्सीजन का यूज़ नहीं हो, अगर और जिसमें ऑक्सीजन का यूज़ होता है उसको बोलते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन, और जिसमें respiration without the use of oxygen, अगर ऑक्सीजन का यूज़ ही नहीं रेस्पिरेशन करने के लिए तो उसको बोलते हैं एनेरोबिक। तो जो एनेरोबिक माइक्रोब्स रहते हैं, जो माइक्रोब्स छोटे छोटे जीव जंतु जो रहते हैं एकदम छोटे छोटे माइक्रोब्स, जो एनेरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं वही सिर्फ इस अर्थ पे पाए जाएंगे, और जो लिविंग वर्ल्ड है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। मतलब एयर ही नहीं है तो लाइफ भी नहीं है, लोग ऐसे ही मर जाएंगे क्योंकि उनको ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगा। एनिमल्स को भी ऑक्सीजन चाहिए रहता है तो वो भी, उनकी भी डेथ हो जाएगी। और जो हार्मफुल गैसेस रहते हैं, अल्ट्रावायलेट रेज, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और जो और जो जो मतलब हार्मफुल जो इफेक्ट करते हैं अर्थ को, अर्थ लाइफ पे, वो सब अर्थ पे ही पाई जाएंगे। So next topic is water. तो वाटर के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, और नेक्स्ट लेक्चर में वाटर के बारे में पढ़ेंगे हम। अभी आपको सब एयर के बारे में पता चल गया, एयर क्या होता है, एटमॉस्फेयर में क्या होता है, एटमॉस्फेयर मतलब एयर, और एयर में क्या पाए जाते हैं, अलग-अलग गैसेस, उनके वजह उनका जो बैलेंस होता है एक दूसरे में बैलेंस करते सब प्रपोर्शंस, कंस्टिट्यूएंट्स जो गैसेस के रहते हो बैलेंस करते हो, उसके जैसे अर्थ पे लाइफ पॉसिबल है। और जो 80% जो पूरा गैस का कॉन्स्टिट्यूएंट है, 100% में से 80% सिर्फ किधर पाया जाता है, ट्रोपोस्फियर पे। किधर? Troposphere comprises of 80% of total constituent of gases. और ट्रोपोस्फियर के ऊपर जो है स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर में होता है 19%। इससे पता चलता है कि अगर हम हाइट पे जाते हैं, ऊपर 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 जाते हैं, तो जो गैस का प्रपोर्शन होता है वो डिक्रीज होता रहता है। डिक्रीज होने की वजह से जो एयर होता है वो रेयर हो जाता है, एकदम कम हो जाता है, एकदम हाइट पे, एकदम हायर अल्टीट्यूड्स पे। ये हमने देखा। और हमने क्या देखा, एयर पोल्यूशन के बारे में देखा, जो कंपनी से निकलता है, कंबशन ऑफ फ्यूल्स, व्हीकल्स, जो हार्मफुल गैसेस निकलता है वो किसको डिस्टर्ब करता है, एयर बैलेंस को डिस्टर्ब करता है। और इसी को हम क्या बोलते हैं, एयर पॉल्यूशन। एयर पॉल्यूशन के कॉजेज देखे, एयर पॉल्यूशन में कौन कौन से हार्मफुल गैसेस होते हैं, nitrogen dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, soot, etcetera etcetera, ये सब हार्मफुल गैसेस होते हैं। इसके बाद हमने ओजोन के बारे में देखा। ओजोन में क्या होता है, ozone layer is the protecting shell. वो क्या करता है, अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब करता है और किसको प्रोटेक्ट करता है, लिविंग लाइफ अर्थ को। इसके वजह से हमें क्या पता चलता है कि ओजोन एकदम ज़रूरी लेयर है किधर, अर्थ सरफेस पे। तो अब वाटर के बारे में भी हम पढ़ेंगे, बट नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में वाटर के बारे में भी सब डिटेल में पढ़ेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये लेक्चर अच्छे से समझा होगा। तो जाने से पहले मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप अभी तक आपने giritutorials इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए, उसकी, उससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगी अगर लेक्चर आया तो। और लाइक करना ना भूलिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। Thank you.